जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? तो प्रोडक्ट हैं काफी सारे। एक वेबसाइट देखी मुझे, बड़ी पॉपुलर हो रखी है आजकल, काफी बजट वाले रेट में काफी कुछ दे रही है, जिसका नाम है Meesho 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 Meesho. और जिस रेट पे चीजों को दे रही है, अगर ये अच्छा निकलता है तो काफी अच्छी बात है, और अगर अच्छा नहीं निकलता है तो वो आपको पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट पॉइंट, सब कुछ जानना चाहते हैं, वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। और प्रोडक्ट सिलेक्शन कुछ ऐसे हुई थी। मैं भी पहली बार भाई विजिट कर रहा हूँ इस वेबसाइट पे, after so much popularity of Meesho on YouTube.
Basically काफ़ी सस्ते प्रोडक्ट्स मिलते हैं भाई इस पे, इतना ज़्यादा सस्ते डिलीवरी चार्ज ही ज़्यादा पड़ जाता है प्रोडक्ट के कॉस्ट से।
तो वुमेन, मैन, किड्स, हम लोगों का टेक चैनल इलेक्ट्रॉनिक्स में चलते हैं। कई लोग यूज़ करते हैं, सेल्फी स्टिक ऑर्डर कर देते हैं।
चार्जर कैसे मिल रहा है ढाई सौ रुपये में?
वन प्लस जैसा दिख रहा है कुछ, सिर्फ टू एट्टी सेवन रुपीज़ में।
हम्म।
एक और चार्जर डन। उसके बाद हम लोग क्या और काम में लोग क्या ज़्यादातर ऑर्डर करते हैं भाई?
कार वाले लोग ज़्यादातर लेते हैं।
हाँ, तो इसको ऐड टू कार्ट कर लेते हैं। एक ये है कार में, अच्छा कार में लगा के
ट्राइपॉड तो कार में लगाने के लिए।
ओ ये कूल है।
ये कर देते हैं ऑर्डर। ये तो घर पे बन जाता है वैसे। चार सौ बयासी रुपये में स्मार्ट वॉच भाई, ऐड टू कार्ट। और एक और स्मार्ट वॉच ऑर्डर करते हैं। ये भाई मैंने मेले में देखा है, ये पंखे पंखे बहुत चले थे भाई, लोगों ने बहुत वीडियो बनाई थी शुरू में। ये सब तो चला गया इसका टाइम, शॉर्ट्स में दिखाते हैं सब। प्यूरिफायर मिनी कूलर, और देखते हैं यहाँ पे।
प्योरीफायर
ओ भाई कितनी रेटिंग है इसकी, चार हजार प्लस थ्री पॉइंट सेवन स्टार के साथ वन नाइनटी सिक्स में wallet plus belt, add to cart. एक ये भी अच्छा लग रहा है, डन। भाई दो सौ बीस रुपए में इतना अच्छा कुर्ता कैसे मिल सकता है? एक ही कलर बचा हुआ थर्टी टू। तो हमने टोटल यहाँ पे बाईस आइटम्स को ऐड कर दिया है। तो टोटल प्रोडक्ट हमारे पास नौ हजार fourteen rupees plus one sixty nine charge ले रहे हैं लोग कुछ किसी चीज़ का।
एडिशनल कॉस्ट में बेसिकली यहाँ पे क्या है, डिलीवरी चार्जेस हैं, किसी किसी में फ्री डिलीवरी, किसी किसी में डिलीवरी चार्ज एडेड है।
हाँ। अब सब अलग अलग है ना।
सो, पहला देखते हैं रैंडम क्या है ये। ये एक ना सेल्फी स्टिक है, प्राइस इसका टू ट्वेंटी रुपीज़ है। इसको ढकने के लिए शायद लगा होगा, हाँ वो भाई इसके ऊपर छोटी सी फ्लैश लाइट है, यहाँ बटन है वन टू, दो लेवल तक सेट होती है। इतनी दूर कर दोगे तो बहुत कम इफेक्ट आएगा फेस पे। यहाँ से ओपन होगा, यहाँ लग जाएगा फोन। देखिए तो दो सौ बीस रुपये में भाई माइक भी दे रखा है, काम करता है कि नहीं? तो भाई काम कर रहा है एक्सटर्नल माइक यहाँ पे। इसमें ब्लूटूथ पेयरिंग बटन है, selfie pair connected. Oh nice, काम कर रहा है ये। ये देखना, मैंने जैसे प्रेस किया वीडियो रिकॉर्डिंग रुक गई, और दोबारा प्रेस करूंगा वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। फोटो में जाएंगे, ये देखिए फोटो भी क्लिक कर रहा है, और इसका लेंथ इतना हो जाता है। नाइस, मतलब प्रोडक्ट वर्किंग कंडीशन में, तो ये पास होता है। नेक्स्ट ओहो, स्मार्ट ब्रेसलेट लिखा हुआ है इन्होंने, स्मार्ट वॉच नहीं है ये। और ऑर्डर हिस्ट्री में यहाँ पे स्मार्ट वॉच वर्ड यूज किया था। प्राइस तीन सौ तेईस रुपये। भाई मैं भी सोचा तीन सौ तेईस रुपए में स्मार्ट वॉच कैसे आ जाती है, ब्रांड तो दो हज़ार में स्मार्ट बैंड को स्मार्ट वॉच बना के बेच रहे हैं, ये तीन सौ तेईस रुपए में दे रहे हैं। <laughs> यहाँ पे पिन बना हुआ है, यहाँ पे ये लगेगा। बहुत ही ज्यादा, बहुत ज्यादा चीप क्वालिटी का प्लास्टिक वगैरह ये बैंड वगैरह है। पीछे सेंसर है और ये डेफिनेटली नई नहीं है, इसके ऊपर स्क्रैचेस पड़े हुए हैं छोटे छोटे। इस सेंसर के ऊपर हल्की सी ना लेमिनेशन है, तो मैं निकाल देता हूँ। ये देखो अब नई हो जाएगी। टी एफ टी डिस्प्ले, ब्लूटूथ है इसके अंदर, मास्टर चिप लगा हुआ कुछ, बैटरी डेढ़ सौ M A H, made in China. ये आएगा ना काम करना, यूजर मैनुअल। इनकी भाई एप्लीकेशन है एक गूगल प्ले स्टोर पे, फिट प्रो नाम की। ये भाई ऑन तो हो नहीं रहा है ये। और इन नकली लोगों ने बॉक्स के अंदर चार्जर भी तो नहीं भेजा है कुछ। इसको अगर खोलते हैं ना स्ट्रैप को, तो अगर आप देखेंगे एक साइड कुछ पिन बनी हुई है। ये किसी चीज में लगता था जहां से चार्ज होता है, क्योंकि इस तरफ ऐसा सिस्टम नहीं है, इसी तरफ ऐसा सिस्टम है और ये पिन टाइप है चार्जिंग के लिए। दिया तो है नहीं मेरे को कुछ इन्होंने, तो चार्ज कैसे करूं? नहीं करता काम, खुलेआम बेवकूफ बनाया है, प्रोडक्ट भी पुराना भेज दिया। और ये तो मतलब आपको याद है, मुझे फील करा रहा है जैसे बस स्टैंड रेलवे स्टेशन पे वो प्रोडक्ट नहीं भेजते, डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये, जितना मतलब ले लें, वैसा सा फील करा रहा है ये। तीन सौ तेईस रुपये बर्बाद। नेक्स्ट प्रोडक्ट वन प्लस वाला charger, dash charger one plus बनाता है ना, ओप्पो की टेक्नोलॉजी, सिर्फ दो सौ सत्तासी रुपए में। भाई सिक्सटी फाइव वोट मेंशन है। वन प्लस पे तो नहीं मिला वेबसाइट पे ये वाला चार्जर, कुछ ऐसा कुछ। ओप्पो पे चलते हैं, एक ही तो घर की कंपनी है। चार्जर थर्टी थ्री वोट का चार्जर भाई एक हजार रुपये का मिलता है यहाँ बिना केबल, और ये दोनों दो सौ सत्तासी में। वन प्लस के फोन में लगाते हैं, चार्ज हो रहा है। ओ भाई तेज चार्ज हो रहा है ये तो, सुपर वूक चार्जिंग लिखा आ रहा है यहाँ पे दो सौ सत्तासी रुपए में। देखते क्या ये डाटा ट्रांसफर करता है, फाइल ट्रांसफर भी कर सकते हैं भाई केबल लगाने के बाद। वन पॉइंट फाइव जीबी के आसपास फाइल है और जो ट्रांसफर स्पीड है वो बिल्कुल सही आ रही है, नॉर्मल आ रही है, देख सकते हो आप। क्या है भाई मुझे नहीं पता कैसे पॉसिबल हो रहा है ये, काम कर रहा है लेकिन ये, पर हाँ ये मैं श्योर हूँ असली तो नहीं है ये। अब जो भी हो रीजन, ये अच्छा चार्ज कर रहा है लेकिन ये ओरिजिनल नहीं है। You know why? सबसे पहले तो एक केबल, मेरे पास दो फोन है ओरिजिनल, इनके बॉक्स में एक ये नोट सीरीज है, ये रहा ओरिजिनल चार्जर। पहली बात तो Meesho वाला ज़्यादा रेड है, जबकि ये वन प्लस टेन प्रो का बॉक्स है, इसमें भी ओरिजिनल केबल इतनी थिक नहीं है, जबकि चार्जर ज़्यादा वोट का है। Meesho वाले केबल में देखो यहाँ रेड दे दिया एक तरफ, एक तरफ वाइट, ओरिजिनल में दोनों तरफ वाइट होता है। और ये जो फिनिशिंग है, ये पार्ट ओरिजिनल वाले का कितना फिनिश्ड है, वही डुप्लीकेट वाला देखो ये प्लास्टिक बाहर आ रहा है, ये प्लास्टिक बाहर आ रहा है, फिनिश्ड नहीं है। ये अंदर वाइट कलर होता है। Meesho के साथ जो है देखो अंदर ब्लू कलर है, देखो कितना सस्ता सा लिखा हुआ डैश। ये दो चार्जर मेरे पास ओरिजिनल है, ये कटआउट ऐसे आ रहा है, फिर एक कटआउट थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का इधर भी है, और ये लास्ट में डुप्लीकेट वाला, ये कटआउट फिनिश्ड नहीं है, प्लस इधर आते हैं इसका कलर बदल गया, और यहाँ पर एक गैप है ओरिजिनल में, डुप्लीकेट वाला देखो एक गैप ही नहीं है इसके अंदर। तो हाँ भाई ये डुप्लीकेट है। दो सौ तासी वाला नकली भी असली जैसा काम कर रहा है, लेकिन बट आप इसको बाय मत करिएगा, थोड़ा रिस्क हो जाता है ना, कैसे कहूँ मैं, हो सकता है लॉन्ग टाइम में आपके फोन के साथ दिक्कत करे। थोड़ा बड़ा डब्बा खोलते हैं। ये वन ऑफ द मतलब प्रीमियम रेट वाला प्रोडक्ट था Meesho से, क्योंकि ये मिनी कूलर टाइप है कुछ, अभी खोल रहा हूँ मैं। प्राइस है इसका 1942, ऑलमोस्ट 2000 रुपीज। ये 2000 रुपये की फिनिशिंग थी, मैंने ऐसे किया, ये निकला इसके अंदर से। एक केबल है हमारे पास, हमें पावर बैंक चाहिए, पिन लेकिन टाइप सी वगैरह या माइक्रो यूएसबी होता तो बेटर था। तो ये लगाया मैंने पावर बैंक, यहाँ बना इसका लगने का पॉइंट, एंड ये चल भी गया। ओके, ये बाहर आ जाता है, पीसी में फैन होता है ना उसी टाइप है, इसमें पानी डालना होता है। ओके, ये सिस्टम जब बाहर निकालते हैं, ध्यान से देखो स्टीम बन के निकल रहा है, जो पानी डाला गया उसका स्टीम बना रहा है, थोड़ा वो कूल होके बाहर आ रहा है। ठंडा लग रहा है भाई, ये बात तो है। हालांकि ये तो एसी रूम है, यहाँ और ठंडा लग रहा है। किस किस को याद है जब आप मॉल में जाते हो कूलर लेने, वो लोग क्या करते हैं एसी में कूलर चेक कराते हैं, कूलर बड़ा ठंडा लग रहा होता है, घर लाते तो उतना ठंडी हवा नहीं देता। हवा बहुत धीरे धीरे है, इसको ऐसी जगह रखना पड़ेगा जहाँ फेस पे डायरेक्ट पड़े। ये क्वालिटी थोड़ा बेटर कर देते ना तो मजा आ गया होता। नेक्स्ट प्रोडक्ट, ये क्या है, तो शूज टाइप लग रहा है मेरे को। हाँ शूज है इसके अंदर, शूज के साथ ये बैंड फ्री है। ओ चुक चुक वाला जो वॉच आता था ना बचपन में, हम लोगों का सपना होता था इसे लेने का, बट ये पुरानी भेजी है भाई इन्होंने, सेकंड हैंड, पूरा पुराना सा प्लास्टिक घिसा हुआ पूरा हर तरफ से। खैर शूज देखते हैं, मेन पैसा उसका दिया। ये वाइट शूज है, प्राइस है चार सौ छब्बीस रुपये, four twenty six rupees. Hey nice, look wise अच्छा है, कंफर्ट वाइज देखते हैं। थोड़ा बड़ा साइज आ गया मेरे से, but pretty comfortable. White shoes, वो स्ट्रैप साइड में जो दिख रहे हैं, बस I wish यहाँ पे ना ऐसे स्पोर्ट फैशन ना लिख के एकदम क्लीन कर देते ना तो फिर ज्यादा बेटर लगता। देखो कैसा लगा डिजाइन वाइज, लेकिन बहुत अच्छा है।
नॉर्मल यूज के लिए ठीक है।
फ्लेक्सिबिलिटी वगैरह देख रहे हो, ये कुछ निकला हुआ है, यही चुभ रहा है लेकिन पैरों में। ठीक ठाक है प्रोडक्ट, कितना चलेगा मुझे नहीं पता। अब हम क्या करेंगे, इसको फेंकेंगे नहीं, किसी को दे देंगे, उनके काम आ जाएगा। नेक्स्ट ये है, अगेन दो है, वाह दो वॉच है इसके अंदर। ये है, ये एक्चुअली बच्चों के खिलौने कह सकते हो आप, समझ गए होंगे आप देख के। चुक चुक वाला एप्पल भी बना हुआ है, तो छोटे बच्चों के लिए हो गया। पचास रुपए वाला मटेरियल है, जितने का मिल जाए। इन्होंने एक सौ इक्यासी रुपए का बेचा है। और दूसरा भी कुछ ऐसा ही है। अभी अरे यार ये तो इनके ये बाहर आ जाते हैं, देख रहे हैं आप, इनको कहीं होल्ड करने का सिस्टम ही नहीं है। नेक्स्ट एक और सेल्फी स्टिक हमने देखा था भाई, क्वालिटी क्या है, एक ही सेल्फी स्टिक की सबकी एक जैसी रहती है, अलग अलग रहती है। ये भी टू फिफ्टी रुपीज़ की सेल्फी स्टिक है। सिस्टम आप समझ गए होंगे, यहाँ फोन लग जाएगा, ये ब्लूटूथ वाला है जो बाहर आ गया, अच्छा है, डिटेचेबल है, कहीं दूर जाके भी आप फोटो ले सकते हो ऐसे। और ये इसकी लेंथ है। नेक्स्ट ये दो सौ तीस रुपये का है। और ये है टेक चैनल क्या क्या कर रहा है दोस्तों आज, बट मैं पूरा एक Meesho का थोड़ा ओवरऑल एक अंदाजा लेना चाहता था, सो ट्राई किया मैंने। ये लोअर है, स्पोर्ट्स कपड़ा आता है ना जो मतलब चलता ही रहता है, चलता ही रहता है, कॉटन वाला लोअर फट जाता है ना जल्दी। दो सौ तीस रुपए के हिसाब से भाई अच्छा है भाई, कहीं से फटा वगैरह तो नहीं है, खराब नहीं है, फटा नहीं है। और ये है दो कुर्ता भाई, प्राइस है सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के आसपास। ओके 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 भाई देखो, झूठ नहीं बोल रहा हूँ, अगर आप शहर में रहते हैं, बड़े बड़े मॉल में घूमते हैं, फिर आपको ये सब चीज़ें बहुत सस्ती लगेंगी। अगर आप ग्राउंड रियलिटी पे गए हो, लोकल मार्केट में घूमे हो, गांव की मार्केट में घूमे हो, तो ये भी महंगा है जो इसकी क्वालिटी है। दो धुलाई बाद इसका कलर आपको मिलेगा नहीं, ढूंढते फिरोगे कि यहाँ भी मैंने पीले कलर का कुछ लिया था। सिला हुआ है सही से, कोई फटा कपड़ा नहीं है, यूज्ड कपड़ा नहीं है, ये साफ सुथरा है। अब दो मिल गए आपको तो मैं ऐसे नहीं कहूंगा कि बहुत ज्यादा लूटा जा रहा है, बट थोड़ा थोड़ा मुझे लग रहा है पैसे ज्यादा लिए जा रहे हैं। नेक्स्ट प्रोडक्ट, ये हंड्रेड रुपीज़ का है भाई, सौ रुपये का। ओके ओके ओके, तो ये बिल्कुल चेयर जैसा बना हुआ है भाई, है ये चेयर, बस बैठ नहीं सकते। इसको ऐसे रख के इस पे हम अपना फोन, शायद फ़ोन रखते थे, ये ऐसे तो आ गया फ़ोन, ऐसे रख रहा हूँ <laughs> तो ये नहीं आता। एक छोटा फ़ोन ट्राई करते हैं। हाँ भाई, ये हल्का सा टच, हल्का सा पे आप जल्दबाजी में तो फ़ोन भी नहीं रख सकते, टिकेगा ही नहीं। हाँ मूवी देखते टाइम ऐसे ठीक है, या शो पीस के लिए ठीक है, जैसे मैं कहीं ना कहीं बैकग्राउंड में रख दूंगा। सौ रुपये में बहुत अच्छा स्मार्टफोन स्टैंड मिलता है। नेक्स्ट प्रोडक्ट 192 रुपीज़ का एक फ़ोन होल्डर। और फ़ोन ये कहाँ होल्ड होगा, जो लोग कार यूज़ करते हैं, क्योंकि सिर्फ दो सौ रुपये का है। बिल्ड इज़ डिसेंट. तो ये कार के रेयर व्यू मिरर में लगेगा, इसमें फ़ोन लगेगा। तो ये बेसिकली अगर गूगल मैप नेविगेशन के काम आएगा तो ये काम का लगा, जिसकी गाड़ी में नेविगेशन वगैरह करने के लिए डिस्प्ले नहीं होता। बस गाड़ी चलाते हुए अगर झटके लगेंगे तो ये हिलेगा क्योंकि थोड़ा लूज है, लेकिन हाँ प्राइस भी कम है भाई। और अगर कोई ऐसा फोन लगाएंगे जिसमें बैक कवर नहीं लगा है तो झटका लगते लगते फोन नीचे भी आ सकता है। इनको होल्डर में यहाँ ना ग्रिप देना चाहिए था, ये बिल्कुल प्लेन है। नेक्स्ट 184 रुपीज़ का multi three in one USB cable, जहाँ पे लाइटनिंग एप्पल के लिए, माइक्रो यूएसबी और टाइप सी। सबसे पहले आईफोन, यस चार्ज हो रहा है, एक्चुअली डेड है तो चार्जिंग शुरू हो गई है। प्लस एक और फ़ोन, ये भी चार्ज हो रहा है। अब ये माइक्रो यूएसबी वाला कुछ भी नहीं है मेरे पास, एक माइक्रो यूएसबी वाला फ़ोन भी ढूंढ लिया हमने और ये भी काम कर रहा है। तीनों चार्ज हो रहे हैं। डाटा ट्रांसफ़र टेस्ट, जो डाटा है ना वो ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, चार्ज कर सकता है। भाई कंफर्मेशन के लिए एक और फ़ोन टेस्ट कर दे रहे हैं। चार्ज हो रहा है बट यहाँ पे पॉपअप मैसेज नहीं आया, फाइल ट्रांसफ़र डाटा ट्रांसफ़र वाला। चार्जिंग के काम लेकिन आ रहा है। अभी मैं ओपिनियन नहीं दे रहा हूँ इसका, लास्ट तक मैं कुछ ओपिनियन बना रहा हूँ सभी प्रोडक्ट से, अभी बताता हूँ। अभी सिर्फ आप ये देखिए कि क्वालिटी क्या है, क्या आ रहा है, क्या काम कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है। नेक्स्ट सबसे इंटरेस्टिंग तो ये था भाई, ये वॉलेट और बेल्ट दोनों मिले थे हमें सिर्फ 196 रुपीज़ में।
ओके, ये वॉलेट है, ये आपके जो बेसिक वॉलेट आते हैं ना, इस चीज़ को देख के समझ में आ रहा है जो ये जो क्वालिटी है, तो ये मुझे ठीक लग रहा है, काफ़ी सॉफ्ट सा है, बजट में है। अब दो सौ रुपये में हम बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की उम्मीद नहीं लगा सकते, दो मिल रहे हैं आपको। इसका प्राइस मुझे अच्छा लगा, प्रोडक्ट भी ठीक लगा। नेक्स्ट प्रोडक्ट इसमें है, ओ भाई इस पर फ्लिपकार्ट का टेप लगा हुआ है। ये एक स्मार्ट बैंड है फोर एट्टी टू रुपीज़ का, स्मार्ट वॉच सेप दे रखा है। अरे ये फिर वही निकल गया जो पहले निकला था। ये रहा, यहाँ चार्ज होता है, ये सेंसर पे टेप लगा रखा है। ओ भाई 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 इधर देखो, ये कोई बटन भी नहीं है, इनको घुमा ही नहीं सकते, जस्ट अ डिजाइन। इसको तो मैं खोलूंगा। तो चार सौ कुछ रुपए किस बात का ले रहे हैं भाई? वेरी वेरी ड्यूरेबल। ओ ओ ओ ओ अंदर एक डिजिटल डिस्प्ले है, एक छोटी सी बैटरी है। इन्होंने भी चार्जर नहीं भेजा है, तो समझ नहीं आ रहा बंदा चार्ज कैसे करेगा इनको। <laughs> ये इनका सो कॉल्ड सेंसर था, छोटा सा सेंसर, क्या लाइट जलती है बस इसमें। आपको एक चीज दिखाता हूँ, शायद आपने कभी ना देखा हो। अगर कोई बैटरी फिफ्टी एम एच की हो तो वो इतनी बड़ी दिखती है बस। पैकेजिंग देखो, और इनकी पूरा फायर बोल्ट वाला काम कर रखा है, बाहर से एप्पल उप्पल छाप के मस्त डिस्प्ले विस्प्ले देख रहे हो आप सब क्या कर रखा है। Heart rate, blood oxygen, blood pressure, दुनिया भर की सारी चीजें। इनका चार्जर पता क्यों नहीं दिया? क्योंकि ये जो पॉइंट है डायरेक्ट आप किसी चार्जर या फिर पावर बैंक में लगा सकते हो। अब लग तो गया, बट सैडली चार्ज ये अभी भी नहीं हो रहा है। ये पहले वाला प्रोडक्ट है जो मतलब अभी ठीक पड़ा है, इसको नहीं खोला था मैंने, मैं लगा के रख रहा हूँ, अगर वीडियो के लास्ट तक चार्ज हो गया। ये टेक्नोलॉजी एप्पल और सैमसंग को बस देखने की देरी है। अगर उनमें से किसी ने वीडियो देखा तो फोन में से चार्जर गायब हो चुका है, वॉच में से। <clears throat> बुरा सपना, बुरा सपना। नेक्स्ट, ये एक्चुअली है टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ का एक और चार्जर मैंने मंगाया था ना, सिर्फ दो सौ पचहत्तर रुपये में। ये है, कसम से भाई गजब का स्कैम करते हैं। देख लो यहाँ वीवो लिखा हुआ है, वीवो का चार्जर और केबल। हालांकि केबल ये माइक्रो यूएसबी वाला है, पर डेफिनेटली ओरिजिनल वायर नहीं है। अरे भाई मतलब इन हाथों ने बहुत फोन खोले हैं, ये फिनिशिंग ही नहीं है ओरिजिनल केबल की। साथ में देखो एक और चीज, ऐसे ऐसे लालच देते हैं लोग, ये सब चीजें आजकल कोई नहीं यूज करता। ये वो है, हेलो कौन हम बोल रहे हैं, उसके लिए आता है काम, वही काम करता है भाई, ऐसी बात नहीं, पेयरिंग मोड में चला गया, ऐसा नहीं कि ये वाला काम नहीं कर रहा है। बट जो चार्जर है ये फेक है, देख रहे हो ये जो चार्जर है, देखो यहाँ पे कैसे इन्होंने इसको चिपका रखा है। अब कोई चार्जर का एक्सपर्ट है जो जानता है, चार्जर पहचानता है, अब मैं चार्जर तो नहीं खोलता, देख लो बस ये लगा दिया इसके अंदर। दूर रहे इन चार्जर से। नेक्स्ट, ये एक कुर्ता है फाइव ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में है, डिज़ाइन वगैरह दे रखा भाई काफ़ी अच्छा सा। कपड़ा डेफिनेटली वही वाला है जिसका कलर नहीं टिकेगा ज़्यादा, बट फटा नहीं है और नया है, ये यूज्ड नहीं है, ऐसा नहीं कि पुराना दे दिया। अबे प्लीज़ पहनना। ओ नाइस, नीचे पजामा का है,
नीचे चड्डा पहना है मैंने।
नीचे निक्कर पहना हुआ है ना। <laughs> अबे अनुभव क्या है?
ये हल्का हल्का चुभ रहा है।
हाँ थोड़ा कपड़ा वैसा है ना। पाँच सौ रुपये में तुम लोगे इसे?
ऑफलाइन ज़्यादा प्रेफर करूँगा।
नेक्स्ट है सिर्फ थ्री फोर्टी फाइव रुपीज़ में cargo green lower type, lower type नहीं लोअर ही है। ये भी वही कपड़ा है जो थोड़ा स्पोर्टी वाला टाइप होता है ना, विद नाइकी लोगो। तो मैं इनको ऐसे बहुत ज़्यादा महंगा तो नहीं कहना चाहूँगा, बेकार भी नहीं कहना चाहूँगा, बट डेफिनेटली आप भी जानते हो लोकल मार्केट में ये सब आराम से मिल जाते हैं। बट हाँ नया है, फटा नहीं है, अगर कोई ले लेगा तो ऐसा नहीं कि भाई कुछ और बन के आ गया, फटा हुआ है पुराना कपड़ा, वैसा नहीं है। Next cable protector price eighty one rupees, total चार मिलते हैं। ये बेसिकली जैसे यहाँ से कई बार वायर मुड़ के टूटते हैं ना, तो बस ये उस पर जाके ऐसे लग गया, बचाएगा?
नहीं नहीं बचा पाएगी ये।
जस्ट यूजलेस प्रोडक्ट। थोड़ा सा टाइट क्लोज स्पाइरल होना चाहिए था, जैसे स्प्रिंग होता है ना, पेन में आता है वो स्प्रिंग, आपने नॉर्मली देखा होगा। अभी हमारे पास फोर नाइन्टी थ्री रुपीज़ के शूज़ हैं, ये सुप्रीम करके ऐसे कुछ लिखा हुआ है। ये लगभग पाँच सौ रुपये का दिया है ना। मैं फ्लिपकार्ट ओपन करता हूँ, यहाँ लिखता हूँ कैजुअल शूज़। ओ हो हो, ये वही शूज़ नहीं जो हमने मंगाया था अभी। ये शूज़ मैंने अभी आपको दिखाया, ये हमने लिया था फोर ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ का। एग्जैक्ट यही शूज़ फ्लिपकार्ट पे टू फोर्टी नाइन का मिल रहा है। स्पोर्ट फैशन इस पे भी लिखा हुआ है, इस पे भी लिखा हुआ है। हालांकि फोटो में थोड़ा फर्क है, यहाँ पे ये ब्लैक अलग टाइप का मटेरियल लगा हुआ है, जबकि यहाँ पे ये स्ट्रिप लगी हुई है। और एक चीज बताता हूँ, मार्केट में रोड के किनारे कई बार शूज मिलते हुए देखा आपने, जहाँ कहते हैं भैया कितने का, वो कहता है आठ सौ, आप कहते हैं चार सौ का दूंगा, डेढ़ सौ का दूंगा, और लास्ट में करते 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 दे देता है। फ्लिपकार्ट पे ढाई सौ का बिक रहा है, Meesho इसे पाँच सौ के आसपास में बेच रहा है। और जब आप सड़क पे जाएंगे वो आपके टैलेंट के ऊपर आप कितने का ले लो बातचीत करके। <laughs> तो ऐसा ही एक ये है। इनफैक्ट हमने ये शूज़ भी मंगाया था और गलती से ऐसे ऐसे हमारे पास दो पेयर ऑर्डर हो गए थे। एक और प्रोडक्ट, ये भी शूज़ था, ये नाइकी शूज़ टाइप डिज़ाइन में दे रखा, फोर सिक्सटी टू रुपीज़ का। जॉर्डन शूज़ आते हैं ना, उसका आ, मतलब एक तरीके से डिज़ाइन बना रखा है और डिज़ाइन अच्छा बना रखा है। अब जाहिर सी बात है बहुत बजट में है तो इन सबकी पेस्टिंग कब तक टिकेगी कब तक नहीं, ये तो मैं नहीं कह सकता, बट बेसिकली ये वही शूज़ है। देख रहे हो मैं हल्का सा भी ऐसे कर रहा हूँ, ये चाक, ये नाइफ का मैं उल्टा पार्ट भी हल्का सा स्क्रैच कर रहा हूँ, तो ये सब देख रहे हैं, ये सब ऐसे ही है बेसिकली। आप, आपको भी पता है कि ये बजट में ये वही जूते हैं, मैं इनकी बुराई वैसे नहीं कर रहा हूँ। तो ओवरऑल जो मेरा एक्सपीरियंस रहा Meesho से, जो मैंने ऑर्डर किया, आपको समझाता हूँ क्यों आजकल चर्चा में है Meesho. क्योंकि Meesho पे प्रोडक्ट काफी सस्ते मिल रहे हैं और एक दो तो इंटरेस्टिंग भी मिल जाते हैं। जैसे अभी दो सौ रुपये में बेल्ट भी मिला हमें, वॉलेट भी मिला। और हम लोग या वीडियो जो देखते हैं, हम सब लोग स्मार्टफोन यूज़ करते हैं, ऑनलाइन दुनिया में रहते हैं, हम ऑनलाइन ही चीज़ों को बाय करना पसंद करते हैं, आसानी से घर आ जाता है। और हमें ये जब रेट देखते हैं हमें लगता है ऑलरेडी बहुत सस्ता है भाई, इससे सस्ता महंगाई में क्या ही होगा। होता है, कहाँ होता है पता है? Meesho पे मोस्टली प्रोडक्ट वो मिलते हैं जो मेले में मिलते हैं, किसी मेले में जाइएगा या फिर आप अपने सिटी में, हो सकता होता ना, जैसे अलग अलग सिटी में किसी में सोमवार, कहीं बुधवार, कहीं शुक्रवार एक मार्केट लगती है, वहां दुकानें लगाई जाती हैं अलग अलग प्रोडक्ट की, कपड़े भी होंगे, कुछ गैजेट भी होंगे, खिलौने भी होंगे, उनको देख के आइएगा, रेट पूछिएगा और रेट कम करा लीजिएगा, कम भी हो जाता है वहाँ। या फिर लोकल मार्केट में जाइएगा, प्रोडक्ट के रेट पूछ के आइएगा। जैसे कुछ प्रोडक्ट आप क्या करते हो, स्टेशन पे कुछ इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट मिल जाते हैं, power bank, watches, railway station, bus stand, इन सब पे देखा होगा आपने। या फिर ये जो ढाई सौ तीन सौ के लोअर आप देख रहे हो, अभी तो मैं लखनऊ में हूँ लेकिन मैं गाँव भी कभी कभी जाता हूँ, तो वहाँ पे कुछ लोग हैं ऐसे लोअर डेढ़ सौ रुपए में सिल के आपको दे देते हैं। कपड़ा वो लाते हैं कहीं से, दिल्ली लुधियाना कहीं से भी। तो मैंने रियल लाइफ में सब देखा हुआ है, आप में से काफी सारे लोगों ने नहीं देखा होगा या कुछ ने देखा होगा। बस क्योंकि आप घर से नहीं निकले हो, इन मार्केट में नहीं घूमे हो, तो आप रिलेट नहीं कर पा रहे हो। जो घूमे हैं वो रिलेट कर जाएंगे, कमेंट करके बताना। तो यहाँ पे कुछ प्रोडक्ट आपने देखा कि सही भी निकले और कुछ प्रोडक्ट खराब आ गए, काम नहीं कर रहे। आज की डेट में अस्सी रुपए की चाय बेचते हैं भाई फ्रेंचाइज वाले, आपको डेढ़ सौ रुपए की टी शर्ट सस्ती तो लगेगी लगेगी ना। तो बस आप ऐसे सोचिए कि इनको जो खरीदते हैं वो पैसे वाले लोग नहीं है, उनके सौ दो सौ रुपए की बहुत वैल्यू है। यही प्रोडक्ट मेले में, लोकल मार्केट में सस्ते में ले सकते हो। बस ऑनलाइन पे एक जगह फोन में मिल जाता है। बाकी रेट ऊपर नीचे तो चलो एक अलग पॉइंट हो गया। मैं चाहता हूँ Meesho प्लेटफॉर्म को सुधारे, सेलर्स के लिए कुछ कंडीशंस लेकर आए, कम रेट वाले प्रोडक्ट भी काम करता हुआ प्रोडक्ट ज्यादा से ज्यादा पहुंचे, जो ज्यादा पैसा नहीं खर्चते तो उनको सही वैल्यू पे सही चीज पहुंच जाए। बस ये वो चार्ज नहीं हुई इनकी, ये चार्ज नहीं हुई भाई, और वो भी पुराना भेजा था जैसे मैंने कहा। एंड I hope आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब वाला काम आपका। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।